Hello everyone, welcome back. और आज हम बात करेंगे dafan ke bare में। मेरा ये पेड़ बहुत अच्छा है dafan का, जो मैंने पिछले साल cutting से लगाया था। मतलब जो पेड़ की एक cutting थी, टॉप था उसका, वो मैंने इसमें गमले में लगा दिया था। और अभी इसमें क्या हुआ है ये भी मैं आपको video में आगे दिखाऊंगी, लेकिन अभी आप इसको देख सकते हैं ये कितना अच्छा चल रहा है। फाइव लीव हैं इस पर, कितनी बड़ी बड़ी और बहुत ही सुंदर पेड़ है। और इसके नीचे के जो वो cutting थी उनसे मैंने ये पेड़ बनाए हैं। तो देख सकते हैं आप, दो तो इसमें लगे हुए हैं। मैंने ये नौ कलम लगाई थी, मतलब नौ लगाए थे। एक ये है, इसमें जहाँ भी मुझे गमले में जगह मिली थी मैंने वहीं लगा दिए थे। और एक ये है, और दो मैंने किसी को गिफ्ट कर दिए हैं। इतने चले थे, बाकी दो तीन मेरी फेल भी हो गई थी। तो अभी मैं इसे दिखाती हूँ आपको कि इसमें हुआ क्या है। अभी मैं कल इसमें पानी लगा रही थी तो ये पेड़ हिल रहा था, तो मुझे लगा पता नहीं क्या हुआ। तो देखो इसमें फंगस आ गई है पेड़ में नीचे, ये इस तरह फंगस लगती जा रही है, लेकिन इसमें थोड़ी बहुत रूटिंग है इसीलिए ये चल पा रहा है। देखो कहीं से सूखा हुआ नहीं है पेड़, लेकिन अगर मैं इस पर ध्यान नहीं देती तो ये कुछ दिन में मर जाता बिल्कुल पेड़। तो अभी मैं आपको दिखाती हूँ इसको निकाल के, और इसको कैसे ठीक करना है ये भी मैं आपको दिखाऊंगी। तो देखो कितने इजीली ये निकल गया है। देखो ये इतनी थोड़ी सी रूटिंग है इसमें, अभी एक कोना जो इसका सही है उसी में रूटिंग बची है, बाकी ये सब इतना फंगस से गल गया है। तो अगर मैं बिल्कुल भी ध्यान नहीं देती इस पर तो ये मेरा इतना अच्छा पेड़ बिल्कुल ख़त्म हो जाता है। तो चलिए इसका ट्रीटमेंट करते हैं और इसको लगाते हैं दोबारा से, कोशिश करते हैं एक बचाने की। वैसे तो और सबसे पहले हमें क्या करना है, इस मट्टी को नहीं रखना जिसमें फंगस लगी है ना, इस मट्टी को हम धूप में सुखाएंगे कम से कम दस से पंद्रह दिन, जब किसी पौधे में यूज करेंगे इसमें फंगिसाइड मिला के इसको साइड कर देते हैं। इसमें हमें बिल्कुल सूखी मट्टी लगानी है, उसमें भी हमें फंगिसाइड मिला के तब लगाना है। तो ये बिल्कुल सूखी मट्टी है और अब जो मैंने गमले में भर दिया है। अब इसमें मैं जो इसका फंगस वाला साइड है वो सारा काट दूंगी। पहले मैं सोच रही थी कि जड़ के साइड का थोड़ा बचा लूँगी, लेकिन मुझे लगा कि नहीं, बचाने से कोई फ़ायदा नहीं होगा, क्योंकि फंगस को जितना हटा दूंगी मैं इसमें से उतना ही ये पेड़ जल्दी ग्रो करेगा। नहीं तो पता लगा फिर अगर मैं थोड़ा सा भी एरिया छोड़ दूंगी तो उससे फंगस फिर लग सकती है इसमें। तो मैंने ये डिसाइड किया कि मैं इसको पूरे को ही कट कर दूंगी, क्योंकि अगर बचना होगा तो पेड़ बचेगा, नहीं तो जो मैंने नए लगा रखे हैं वो पेड़ तो मेरे पास हैं ही, जो ग्रो हो रहे हैं उन्हें लगा दूंगी गमले में। तो अभी फ़िलहाल मैं इसको कट कर रही हूँ अच्छे से सारे को, और बिल्कुल अच्छे से आपको फंगस, मतलब आपको ये दया नहीं करनी है पौधे पे कि आप ये थोड़ा अर काट के दुख हो रहा है, ये हो रहा है, उसकी ज़िंदगी बचानी है तो कट तो आपको करना। देखो इसमें अंदर भी थोड़ा सा ब्राउन कलर देख रहे हैं ना, ये थोड़ी सी फंगस और बची है, तो इसे भी मैं कट करके निकाल दूँगी। और ये मैं डबल श्योर होना चाहती हूँ कि इसमें फंगस ना रहे, तो इसके लिए मैं इसका, इसमें से ये एक नीचे वाला मतलब अलग से एक कलम और निकाल लूँगी, एक दो नोड की। तो जिससे ऊपर वाले हिस्से में बिल्कुल फंगस नहीं है तो उसके लिए मैं क्या करूँगी, इसे नीचे रख के इसे इतना कट कर लूँगी। तो अब ये एक अलग लगा दूँगी और ऊपर वाला हिस्सा अलग। तो अगर बनना होगा तो एक पेड़ इसमें से निकल आएगा। ऐसे ही मैंने पिछले साल लगाए थे ये, जब मैंने पेड़ लगाए थे, उसका भी वीडियो mere channel पे है, आप चाहे तो देख सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। तो अभी फ़िलहाल मैं इसको ऐसे थोड़ा सा क्लीन कर लेती हूँ और इसको हम मट्टी में लगाएंगे जो हमने मट्टी गमले में तैयार करी है। और आप ये अगर आपका भी पेड़ इस तरह सूख रहा है या कुछ हो रहा है तो आप इस तरह बेझिझक कर दीजिए, बिल्कुल ठीक हो जाता है। और इसमें आपको बस या तो हल्दी लगा लीजिए, नहीं तो इस तरह फंगिसाइड लगा सकते हैं। फंगिसाइड नहीं है तो हल्दी बिल्कुल आप लगा सकते हैं। हल्दी एंटीबैक्टीरियल होती है, ऐसे ही ये बैक्टीरिया जो ख़राब बैक्टीरिया उनको मारती है, एंटी फंगस कह सकते हैं आप, कुछ भी कह लीजिए। तो इस तरह जो मैंने ये कलम काटी है इसमें से, इस पर भी मैं लगा दूँगी। तो इससे आपके एक से कई पेड़ भी बन जाते हैं। ये पिछले साल मैंने ऐसे ही लगाई थी, पता नहीं इसमें फंगस कैसे आ गई। और चलो अब भी मुझे पता लग गया जल्दी तो मेरा पेड़ बच जाएगा, नहीं तो ये ख़राब ही हो जाता। और ये काफ़ी महंगा मिलता है पेड़, जितना बड़ा मेरा प्लांट था ये, अगर नर्सरी वाले भैया से लेने जाएं तो कम से कम है चार सौ पाँच सौ का इसको देंगे। तो इसकी मैं एक्स्ट्रा पत्ती काट दूंगी। तो इसमें फाइव पत्ती हैं, तो फ़िलहाल में जो बड़ी बड़ी दो पत्तियां हैं वो इसमें से मैं निकाल देती हूँ, क्योंकि अभी इसमें रूट नहीं है तो ये फिर ना पत्तियों की वजह से सर्वाइव नहीं कर पाएगा। फ़िलहाल मैं तीन पत्ती छोड़ देती हूँ, अगर एक आध पत्ती और सूखेगी बाद में तो मैं उसको निकाल दूँगी। देखते हैं कितने दिन में इसमें रूटिंग हो जाएगी। तो फ़िलहाल मैं इसको लगा रही हूँ अच्छे से, थोड़ी सी फंगिसाइड मैंने और डाल ली है ताकि मैं बिल्कुल ही श्योर हो जाऊँ कि मेरा पेड़ ख़राब नहीं होगा अब। और इस तरह आप भी कर सकते हैं। और मट्टी बिल्कुल सूखी भरनी है आपको इसमें। आप अगर आपके पास सूखी मट्टी नहीं है और आपका पौधा कोई ऐसा तो उसे एक दो दिन धूप में सुखा लिए, पेड़ को आप पानी में रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है उससे भी। तो लीजिए जी, अब इसमें थोड़ा सा पानी लगा देते हैं। और फ़िलहाल आपको पानी अच्छे से देना है ताकि मट्टी नीचे तक सेट हो जाए, और दोबारा पानी जब देना है जब ऊपर गमले की मट्टी सूख जाए। तो अभी मैंने ये कर दिया। जो मैंने ये कलम ली है उसको भी हम एक छोटे गमले में लगा के रख देंगे। और जो इसकी नोट निकली हुई है, ये जो आइज बोल सकते हैं आप, इनको ऊपर को रखते हुए हम इसको इसी तरह गमले के इस तरह बीच में हम लगा देंगे। इस पर भी मैंने मट्टी अच्छे से फंगिसाइड लगा के भर ली है। तो एक पौधा हमारा ये तैयार हो जाएगा अगर ठीक ठाक चल जाता है तो। अगर नहीं चला, फंगस लग गई तो मैं कहती नहीं, वरना तो एक पौधा इससे भी बन जाएगा। और कुछ दिन बाद का रिजल्ट भी मैं आपको दिखाऊंगी। तो video pasand आई है तो प्लीज़ लाइक कर देना। channel पे पहली बार आए तो channel को subscribe कर सकते हैं और video देखने के लिए। ये कम से कम फिफ्टीन डेज का बाद का है रिजल्ट है, देख लीजिए। एक पत्ती इसकी जो एक्स्ट्रा थी वो भी सूख गई थी और देख सकते हैं आप पौधा बहुत अच्छे से ग्रोथ कर रहा है, बिल्कुल ग्रीन पत्तियां हैं। तो फिर मिलते हैं नई video के साथ। राधे राधे।